आज के इस वीडियो में दो सिंपल साइंस प्रोजेक्ट बनाएंगे सबसे पहले एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा लेंगे और एक 3 बोल्ड का DC मोटर जो मार्केट में असानी से मिल जाता है इसको गुलोगन के मदद से ठीक इस प्रकास से बीच में चिपका लेना है फिर एक स्वीच लेंगे और इसे भी गुलोगन के मदद से चिपका लेंगे फिर एक बैटरी होल्डर लेंगे और इसको भी चिपका लेना है अब इन सब को वापस में connection कर लेते हैं negative और positive को ध्यान में रखते हुए black wire negative है और यह जो red wire है यह positive है फिर एक rubber लेंगे एक लोहा का metal और इन दोनों को वापस में बांध लेंगे अच्छी तरह से बांध लेना है ताकि यह खुलेना और फिर इसको DC motor के उपर इस प्रकार से चिपका देना है गुलूगन के मदद से अब जब हम इसमें battery connect करते हैं तो यह circuit पूरा होने पर घुमना शुरू हो जाएगा ओफ कर लेते हैं फिर एक कटोरा लेंगे यह इस्टील का कटोरा है जो असानी से घरों में मिल जाता है इसको भी गुलूगन के मदद से चिपका लेते हैं अब जब हम switch on करेंगे तो यह अवाज करेगा आप इस project को बनागर के अस्कूल में दे सकते हैं फिर एक लकड़ी का टुकड़ा लेंगे और एक छोटा सा जार का ग्लास लेंगे और इसे ठीक इस प्रकार से चिपका लेना है गुलूगन के मदद से फिर एक बैटरी लेंगे यह 9V का बैटरी है और इसको भी चिपका लेना है फिर एक switch लेंगे और इसको भी चिपका लेना है फिर एक छोटा सा लोहा का मेटरल लेंगे आप इसके जगा कील का भी इस्तमाल कर सकते हैं मेरे पास यही था तो मैं इसका उप्योग कर रहा हूँ इसको भी चिपका लेते हैं गुलूगन के मदद से एक दूसरा लेंगे इसमें भी वायर लपेट के मेरे मतलब कनेक्शन करके और इसे भी गुलूगन के मदद से चिपका लेते हैं एक छोटा सा लकडी का टुकडा लेंगे और इनमें एक LED लाइट को चिपका देंगे यह LED लाइट हमारा ग्रीन कलर का है अब इसका कनेक्शन कर लेते हैं नेगेटिव और पोजेटिव को ध्यान में रखते हुए अब इसको गुलूगन के मदद से बेटरी के उपर इस प्रकार से चिपका लेना है फिर इनका कनेक्शन कर लेना है फिर एक बेटरी कनेक्टर लेंगे और इनका भी connection कर लेना है ये देखिए हमारा project बनके ready हो गया अब इसमें थोड़ा सा पानी लेंगे और दूचमच नमक लेंगे जिसको salt water कहते हैं इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे और जब इस salt water को इस jar में डालते हैं देखिए हमारा LED light glow कर रहा है salt water इसे great conductor of electricity ये हमें physics में बताया गया था आप देख सकते हैं real में हम आपको experiment करके दिखाए हैं आप इस project को school या college में gift कर सकते हैं simple है लेकिन असान भी है बना सकते हैं आप घर में ठीक है आप इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो like करें thanks for watching मिलते हैं एक नई वीडियो में